मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथ में दिये गई बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो के अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलते रहें हेलो फ्रेंड्स में ओनी लंगर आज हम बनाएंगे आलो गोबी और मटर उसके लिए हमने लिया हुआ है 500 ग्राम का फूल था जिसको हमने अच्छे से वाश कर लिया है और छोट छोटे पीसी में कट कर लिया है पांच मैंने मीडियम साइस के आलो जिनको इस तरीके से काटके तबवलोर रहा कमें साइस के रखोवागत है छोट करके रखा हुआ है यहला इसको बारिक शॉब्ने अच्छे है साथ टेश्पोन कसोंते नी ऑधेवाटर लिया हुआ है कि कि अथा पावर्वी काुछ हृश स्टेटी इसegen 0000, Bi- trabalh mustard प्रव्च चाहई हाफ टीएसपून मुरावा जीरा पॉडर्य इसे डिया हुआнов अव्डर हिंग लिया हुआ जरो गाल कि अध़िए विप्राइगे और यह विए आपाद कर देंगे हिए यह आपके छिएगे स्क्षपेंगे अल्का से शॉप्लेटर हो जुए आपने। जीरा हमारा हो चुका है अब हम इसमें कद्दुबस किया हुआ प्याज आज करते हैं इसको आज साइसे दोरेके दोन देंगे प्लेंपों दें मीडियम दखा हुआ है बारी चॉस्ट अगर ब्याज करते हैं दोनों इसको अच्छे सुह में देंगे अगर आप ओनियन खाना पसंद नहीं करते हैं तो आज इसको अगोई भी कर सकते हैं ओनियन का हमारे हलका सा कलर चेंज हो चुका है हम इससे जदा इससे कूप नहीं करना है अब हम इसमें मसाले अड़ करेंगे कश्मीरी लानमीच और लानमीच पॉडर एड़ करते हैं इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे कलदी पॉडर बनिया पॉडर सालों को अच्छे से बून लेंगे बूना हुए जीरा पॉडर भी आड़ करते हैं कसूरी मेति कशूरी मेति रही अच्छे वश्चे से बूना है मसाले को अच्छे से बूनाएं मसाले को में तक पूना है मसाले को बूना में तब तक बूना है किभला पॉम जब administration यदि मसाले में अच्छे सी खुश्बू ना आने लगे मसाले में से बहुत ही अच्छी खुश्बू आने लगी है अब मैं इसमें टमाटर एट करतेंगे अब हारी कटी भी हारी में चायद करतेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे गोबी अट करतेंगे गोबी को अच्छे से बॉश्बू कर लगा है गोबी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले में यह अच्छे से मसाले में कोटा जानी चाहिए इसके बाद हम इसमें अलो एट करेंगे वन टेबली स्पूर पान याट करेंगे चारो तरफ को घुमाते हुए जिससे मसाले में अच्छे से कोटा जाए मारी गोबी गोबी में मसाला अच्छे से कोट चुका है अब हम इसले मटर एट करतेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे अलो एट करतेंगे नमक एट करतेंगे बंटी स्पूल से थोड़ा सा ज्यादा नमक आप अपने टेस्ट होगी में एजर्स कर सकते हैं अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स और इसमें थोड़ा सा पानी इस तरिके से हाथ में लेते हुए चारो तरफ से डाल देंगे हमें इसमें बहुत ज़्यादा पानी एड नहीं करना है हलका सा मिक्स कर लेंगे फ्लेम को हमने रखा हुआ है मीडियम और मीडियम फ्लेम में इसको कवर करके हम पकने देंगे और बीच बीच में एक दबार इसको हम चेक करेंगे कवर कर देंगे सब्जी को एक बार चला देंगे अच्छे से अच्छे सब्जी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे ये इवनली कुखोगी को भी आर आलू हमारे हाथ को खो चुके है फ्लेम को मिलकुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पे इसको बनने देंगे एले हमने इसको मीडियम फ्लेम पे बनाया है इससे में और पानी एड़ ना करना पड़े हमें से बहुत ही कम पानी पे बनाना है इससे हमारी सब्जी बहुत ही खिली-खिली बनकर तेयार होगी कवर कर देंगे एक बार चेक कर लेंगे एक बार हमने इसको बीच में मिक्स किया था अच्छे से सब्जी हमारी अच्छे से कुख हो चुकी है और पानी बीस में बिलकुल खतंग हो चुका है फ्लेम को हम हाई कर देंगे और एक मिनट के लिए इसको हाई फ्लेम को अच्छे से बूल लेंगे सब्जी में मेरी बहुत ही अच्छी खिश्वु आ रही है मसालेदार मटर्शी और गोभी अलूबी सब्जी बनकर हमारी तैयार हो गई है सब्जी को कर्ची से हमें बहुत जादा मिक्स नहीं करना है एक मिनट पोच चुका है गैस को अउप कर देंगे इसको एक से दो मिनट के लिए इसी तरीके से कवर करके छोड़ देंगे दो मिनट हो चुके है सब्जी हमारी अच्छे से कुक हो चुकी है अब हम इसे सर्फ करेंगे अलू को भी मट्र की बहुत ही अच्छे सब जीवन कर अमारी तयार हुई है आप इसे प्राटे पूरी पुलके के साथ भी सर्फ कर सकते हैं यह बहुत ही सिंपल रेसिपी है अगर आपको अच्छी लगती है तो प्रीज आप मारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें दन्यापती से गार्णिश करेंगे हालो गोवी मटर की सब्जी को हमने सर्फ कर दिया है हमाई नैसी पे से जूड़क कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं थैंक्यू